तो और दोस्तों कैसे आप लोग, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं आपके favourite YouTube channel JR tutorials में, और मैं हूं गौरव मुंद्रा जो आपको पढ़ाता है एसपी एंड ओसीएम। तो दोस्तों आज अभी हम क्या कर रहे हैं, लेसन नंबर फिफ्थ कर रहे हैं, और लेक्चर कौन सा चल रहा है, थर्ड। अगर कोई बच्चा यहाँ पे गलती से आ गया तो मैं बता दूं यार दोस्तों ये लेसन नंबर फिफ्थ चल रहा है, आपको पहले वन देखना है, सेकंड देखना है, और बाकी सारे पुराने लेक्चर्स तो देखने ही है, तो ही तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर पाओगे, वरना समझोगे कैसे। हाँ, और एक बच्चा कह रहा है सर मैं आपके चैनल पर पहली बार आया हूँ, हेलो बेटा कैसे हो आप मेरे दोस्त। बच्चा कह रहा है सर कुछ बताओ ना इस चैनल के बारे में, तो मैं आपको बता दूं हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। आप समझो बाई चांस आप इलेवेंथ में नहीं हो तो आप क्या करना है, आपको पूरे चैनल को चेकआउट करना है, आपके जो भी आप चाहते हो वो टॉपिक आपको मिल जाएगा, और अगर नहीं भी मिलता ना तो आपको क्या करना है, हमारे फैकल्टी टीचर्स को आपको अप्रोच करना है, वो लोग आपकी पूरी सहायता करेंगे, और जो भी आपको वीडियोस चाहिए हम जल्द से जल्द ला के देंगे आपको, ठीक है, टेंशन ना लो। और बाकी कोई बच्चा है जो कह रहा है सर मैं ना फिफ्थ लेसन तक मेरे को बहुत अच्छे से आता था, मेरे को ये टॉपिक नहीं आता था, मैं भले ही आपके चैनल पे पहली बार आया हूँ, तो मैं क्या आपके साथ देख सकता हूँ? अरे बिल्कुल देख सकते हो। और इसके बाद तो मैं कहूँगा आप हमारे सारे वीडियोस देखोगे, है ना, क्योंकि आपको मजा आएगा, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा आज। तो दोस्तों लेकिन स्टार्ट करें, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आपके लाइफ में आगे भी आपको काम आने वाला है दोस्तों। और जो भी इन फ्यूचर सोच रहा है सीए करना चाहता है, सीएस करना चाहता है, सीएमए करना चाहता है, या जो भी फील्ड में, जो भी फील्ड में आप कोई भी फील्ड में जाओगे, आप ग्रेजुएशन करोगे, आपको इस चीज़ के बारे में जानने को बिल्कुल मिलेगा। तो आज ये बहुत इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है, और तुम मानोगे नहीं दोस्तों, ये इतना सिंपल है ना, इतना सिंपल कि तुम सोच नहीं सकते, सच्ची कह रहा हूँ, ठीक है। स्टार्ट करें एकदम रेडी, पूरा ध्यान दोगे वीडियो पे? हाँ चलिए, लेकिन उससे पहले मेरे साथ गाइए चार मंत्र। क्या था दोस्तों, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, फॉलो करना है। फॉलो कैसे करना है, यह है मेरी Instagram आईडी, insta Goldie Mundra underscore, ठीक है। और बाकी फॉलो मेरे मेरे को ही कर दो। उसके बाद साथ ही साथ बाकी हमारे फैकल्टी टीचर्स को जो आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए सीधा चलते हैं गवर्नमेंट कंपनी पे। एकदम रेडी, सबका फोकस मेरे यहाँ पे। चलिए गवर्नमेंट कंपनी, कंपनी आप समझ रहे हो क्या होता है सर? हाँ सर, कंपनी तो सर वही ना जो आर्टिफिशियल पर्सन होती है, जो खुद से नहीं चलती लेकिन उसको लोग चलाते हैं। अगर आप उसमें पैसे लगाओगे आपको बदले में शेयर्स मिलेंगे। सर आप वही कंपनी की बात कर रहे हो? बिल्कुल। अब ये सर गवर्नमेंट कंपनी यानी कि सर एक ऐसी कंपनी क्या जिसमें गवर्नमेंट का बहुत बड़ा हिस्सा है, बहुत बड़ा रोल है। बिल्कुल, देखा हमने फिलहाल वर्ड को डिकोड किया, यानी कि दोस्तों गवर्नमेंट कंपनी। दोस्तों गवर्नमेंट कंपनी, एक सेकंड एक सेकंड, क्या हो गया, बच्चा कह रहा है सर ये कंपनी है, हाँ हाँ, तो सर इसका भी क्या सेक्शन होगा क्या कंपनी एक्ट 2013 में? बिल्कुल मेरे भाई, देखिए government company is defined under the section 2 subsection 45 of the companies act 2013। अगर आप गूगल पे जाते हो या किसी भी साइट पे, वेब ब्राउजर पे, उस पर जाओगे, section 2 subsection 45 of the company act 2013 लिखोगे तो आपको गवर्नमेंट कंपनी के बारे में मिल जाएगा, ठीक है। स्टार्ट करें अभी, मजा आने वाला है, एकदम रेडियो। गवर्नमेंट कंपनी नाम से समझे, एक कंपनी क्या होती है इतना पता है ना आपको, उसके साथ ही साथ गवर्नमेंट यानी कि अब एक ऐसी कंपनी जहां पे गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा रोल है। उसके बाद दोस्तों देखिए गवर्नमेंट कंपनी एक ऐसी कंपनी जहां पे कोई कंपनी होती है ना, वहां पे 51%, 51% का क्या दोस्तों पावर, 51% ऑफ वोटिंग राइट्स, 51% ऑफ इन्वेस्टमेंट किसने की है? गवर्नमेंट ने की है। सर गवर्नमेंट में भी सर कैसे? देखिए, या तो स्टेट गवर्नमेंट होती है, या तो स्टेट गवर्नमेंट ने किसी कंपनी में 51% की ओनरशिप रखी, या फिर किसी सेंट्रल गवर्नमेंट ने, या फिर स्टेट गवर्नमेंट ने सेंट्रल गवर्नमेंट ने मिलके एक साथ किसी कंपनी में 51% तक की ओनरशिप, वोटिंग पावर, राइट्स अपने हाथ में रखा, वो दोस्तों उस कंपनी को कहा जाएगा? गवर्नमेंट कंपनी। जैसे इसको एक एग्जांपल से समझेंगे, इस पर थोड़ा सा टाइम लगाऊंगा मैं, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। चलिए दोस्तों देखिए, ये कंपनी है, इसका नाम है एबीसी, एकदम क्लियर। ये कंपनी चाहती है कि गवर्नमेंट इसमें पैसा लगाए। गवर्नमेंट ने दोस्तों, स्टेट गवर्नमेंट ने लगाया, कितना लगाया? 25। स्टेट गवर्नमेंट ने पैसे लगाए 25% और सेंट्रल गवर्नमेंट बोली ठीक है यार, कंपनी का नाम काम तो अच्छा लग रहा है, चलो मैं भी पैसे लगा देती हूँ। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लगाया दोस्तों 26%। तो क्या ये एक गवर्नमेंट कंपनी है? बताओ। बच्चा कह रहा है सर मैं बताऊंगा मैं बताऊंगा, हाँ हाँ बताओ। बच्चा कह रहा है सर देखो यहाँ पे ना गवर्नमेंट का पैसा इन्वॉल्व होना चाहिए था, जो कि पूरी तरह से है। सर जैसे कि यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने 25 लगाया, बहुत ज्यादा लाउड है, और बाकी सर सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी 26% लगाया, सर कोई दिक्कत नहीं है। और सर इसको मिला के 51% तो हो ही रहा है, यानी कि सर मिनिमम 51% चाहिए एक कंपनी को गवर्नमेंट कंपनी कहलाने के लिए। तो इसी के साथ हम इसको समराइज करते हैं कि ये एक गवर्नमेंट कंपनी है। वेरी गुड। अब देखिए एक और एग्जाम्पल एबीसी। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों ने आप लोगों ने मिलकर 51% लगाया, जो जनरल पब्लिक है, जनरल पब्लिक ने 51% लगाया, और लेकिन जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, वो लोग ने अकेले ने 49% ही लगाया। अब क्या ये कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है? बच्चा कह रहा है सर है, क्योंकि सर सेंट्रल गवर्नमेंट ने अकेले ने 49 लगा दिया। नहीं मेरे भाई, ये एक गवर्नमेंट कंपनी नहीं कहलाई जाएगी। पता है क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी तभी कहलाई जाएगी जब आपके पास 51% तक की वोटिंग पावर है, 51% तक का ओनरशिप है। बस। अब वो भले ही कैसे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, स्टेट गवर्नमेंट की हो, कुछ मैटर नहीं करता, दोनों ने मिलकर साथ में ली, नहीं फर्क नहीं पड़ता, लेकिन 51% की ओनरशिप गवर्नमेंट के हाथ में होगी तभी उस कंपनी को गवर्नमेंट कंपनी कहा जाएगा। कुछ दिक्कत आई नहीं? और तुम सोचोगे ना सर गवर्नमेंट खरीदती है तो सर गवर्नमेंट किसके नाम पे खरीदती है? दोस्तों गवर्नमेंट खरीदती है प्रेसिडेंट जी के नाम पे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम पे वो लोग शेयर्स बाय करते हैं। कोई दिक्कत आई? गवर्नमेंट कंपनी के कंसेप्ट समझा? बहुत ईजी है, इजी था, सिर्फ 51% तो याद रखना है यार, ठीक है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को भी यहाँ पे अपन ध्यान देते हैं दोस्तों, जिसमें पहला है एनुअल रिपोर्ट्स। अब एक गवर्नमेंट कंपनी है, यहाँ पे गवर्नमेंट के लोगों ने पैसा लगाया है, गवर्नमेंट कंपनी है, तो अब इनको रिपोर्ट भी तो देनी पड़ेगी ना, ये साल भर में क्या काम करते हैं, कैसे करते हैं, कितना नुकसान हुआ है, फायदा हुआ, इन्हें बताना तो भी पड़ेगा ना। तो दोस्तों बस वही उसको कहते हैं एनुअल रिपोर्ट्स। उसके बाद दोस्तों अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर्स। अब देखिए ऑडिटर एक ऐसा इंसान होता है जो सब कुछ आके चेक करता है कि इस कंपनी में काम सही से हो रहा है कि नहीं, ठीक है। तो दोस्तों ये होता है ऑडिटर। तो दोस्तों अब कैसा है ना, गवर्नमेंट कंपनी है, इसका भी तो कोई ऑडिट करेगा ना। गवर्नमेंट कंपनी ने अपना काम कर लिया, सब पूरा साल हो गया खत्म, एकदम अच्छे से इन्हें प्रॉफिट एंड लॉस बताया, लेकिन क्या गारंटी है कि उतना ही लॉस हुआ है या उतना ही प्रॉफिट हुआ है? इसके लिए कोई एक ऐसा इंसान चाहिए ना जो गवर्नमेंट कंपनी से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, कोई भी रिलेशन में नहीं है, एकदम अननोन इंसान है, इनके कोई भी रिलेशन नहीं, कोई भी कम्युनिकेशन नहीं है। तो एक ऐसे इंसान को कहते हैं दोस्तों ऑडिटर। और ये जो इंडिपेंडेंट ऑडिटर, अब ये जो इंडिपेंडेंट है यानी कि किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं है, ये जाएगा इस कंपनी में, गवर्नमेंट कंपनी में चेक करेगा, हाँ सब सही से हो रहा है कि नहीं, मैं ऑडिटर हूँ, मेरे पास पूरी राइट है पूरे डॉक्यूमेंट्स चेक करने का, और मैं ये जो डॉक्यूमेंट्स है ना जाके आरओसी को दूंगा। आरओसी कौन? रजिस्टर ऑफ कंपनीज, बस वैसी वाली बात है। उसके बाद दोस्तों शेयर होल्डिंग, अरे यार ये तो अभी हमने समझा, शेयर होल्डिंग यानी कि 51% ऑफ शेयर्स किसके नाम पे होते हैं? गवर्नमेंट के नाम पे। उसके बाद दोस्तों मैनेजमेंट, अब यार ये तो डिपेंड करता है, ये भी वही सिस्टम पे वर्क करता है, कंपनी है ना, कंपनी में लोग पैसे लगाते हैं, फिर वो सारे शेयर होल्डर्स कहलाते हैं, फिर शेयर होल्डर्स अपने आप में ही कुछ रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं, उस रिप्रेजेंटेटिव्स को कहते हैं दोस्तों डायरेक्टर्स। बस वही वाला सिस्टम यहाँ पे भी चलता है, क्योंकि कंपनी है, कंपनी तो वैसे ही वर्क करती है। एकदम क्लियर। तो दोस्तों गवर्नमेंट कंपनी का इंट्रोडक्शन मेरे ख्याल से इतना बहुत ज़्यादा था और हमने एकदम अच्छे से समझा, कुछ दिक्कत आई नहीं ना। कितना इजी टॉपिक है, एग्जाम में आ गया गवर्नमेंट कंपनी, लिख सकते हो ना। मैं तो चाहता हूँ उल्टा यही क्वेश्चन आया एग्जाम में, क्योंकि बहुत सिंपल है। स्टार्ट करें, फीचर्स मेरिट डिमेरिट से भी इसको फिनिश कर देंगे हम, है ना। और उसके बाद तो फिर एक आखिरी टॉपिक बचता है, उसके साथ हम इस लेसन को भी अलविदा कहते हैं। बहुत परेशान किया इस लेसन से, है ना, लेकिन ईजी है यार, हाथ के मार्क्स से। चलिए दोस्तों ध्यान देते हैं फीचर्स पे। चलिए register under the company act, ये लो हमें बता रहा है, हमें तो सेक्शन भी पता है, क्या था सेक्शन बताओ मेरे साथ। Section two sub section 45 of the companies act, government companies defined under such section. तो ये रजिस्ट्रेशन अंडर कंपनी एक्ट, मतलब कंपनी एक्ट का इस पे लॉ है, तो गवर्नमेंट कंपनी को लॉ तो फॉलो करना ही है, उसी के साथ ही साथ इसको आरओसी के पास अपने आप को रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। बस वो क्या, जैसे बाकी सारी कंपनीज कैसे रजिस्टर करती है वैसे ही बस। उसके बाद दोस्तों सेपरेट लीगल एंटिटी, अब यानी कि गवर्नमेंट कंपनी है ना, सेपरेट लीगल एंटिटी मतलब समझ रहे हो, गवर्नमेंट कंपनी अलग है और उसके अंदर जो लोग काम कर रहे हैं वो अलग है, इसलिए इसको कहते हैं सेपरेट लीगल एंटिटी। अगर किसी इंसान को केस करना है तो वो गवर्नमेंट कंपनी में केस करेगा, उसके अंदर के लोगों पे नहीं, क्योंकि ये कानून के नजर में एक इंसान है, कौन सा इंसान? आर्टिफिशियल इंसान। उसके बाद दोस्तों मेजोरिटी गवर्नमेंट डायरेक्टर्स, अब आपको भी पता है गवर्नमेंट कंपनी है, 51% का वोटिंग पावर है, तो गवर्नमेंट चाहेगी ना सिर्फ उनका ही डिसीजन एक कंपनी में लिया जाए, तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट के जो डायरेक्टर्स है वही होंगे ज़्यादातर, बस वही कहना चाहता है, क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी है, यहाँ पे ज़्यादातर डिसीजंस आपको मेजोरिटी विन करते हुए पता है कौन दिखेगी? गवर्नमेंट, क्योंकि यार 51% उनके पास वोटिंग पावर है। अब आप ही सोचो बच्चों, कोई डिसीजन अभी लेना है इस कंपनी को, वहाँ पे डिसीजन में ना दोस्तों मेजोरिटी की वोटिंग चाहिए रहती है ज़्यादातर केसेस में, तो सोचो गवर्नमेंट अकेला 51% रख रहा है, मतलब अगर कोई डिसीजन है वहां पे 49% लोग कह रहे हैं नहीं हम नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ 51 के 51 हाँ कह रहे हैं, तो मेजोरिटी विंस होती है ना 51 इसके लिए। वरना दोस्तों 50-50 भी होता तो उसे गवर्नमेंट कंपनी कहेंगे क्या? नहीं, क्योंकि इसको गवर्नमेंट कंपनी तभी कहा जाता है जब इनके पास मेजोरिटी डिसीजन लेने का पावर हो, और मेजोरिटी कब आती है 51% पे।
उसके बाद दोस्तों देखिए ओन स्टाफ, गवर्नमेंट की कंपनी है, ये चाहेंगे जिसको अपॉइंट करना करेंगे, बस own staff, free from procedural control. अब आपको भी पता है गवर्नमेंट है यार, गवर्नमेंट के ऊपर तो कोई नहीं है हमारे नेशन में, आपको भी पता है। अब इनको कौन रोकने टोकने वाला है, गवर्नमेंट की कंपनी ना, ठीक है, कुछ गलत तो नहीं करेगी, हम ऐसा समझ के चल सकते हैं। तो दोस्तों ये है गवर्नमेंट कंपनी के कुछ हमने फीचर्स देखे। Merit and demerits hardly six to seven minutes लगेंगे, मैंने ज़्यादा बोल दिया, पाँच मिनट लगे, ध्यान दो यहाँ पे पूरा सारा सा। मेरिट्स मतलब कि एडवांटेजेस, एग्जाम में आएगा explain the advantages and disadvantages of a government company, confuse नहीं हो जाना है। एडवांटेजेस यानी कि मेरिट, डिसएडवांटेजेस यानी कि डीमेरिट। चलिए मेरिट पे ध्यान देते हैं। और दोस्तों आपको पता है फीचर्स में भी लोग कंफ्यूज कर हो जाते हैं, फीचर्स को एज अ कैरेक्टरिस्टिक्स भी पूछते हैं, characteristics of a government company यानी कि फीचर्स लिखना है, ठीक है, दो वर्ड्स में आता है, कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मेरिट्स वो है दोस्तों easy formation, company law follow करो, कंपनी एक्ट, कंपनी कैसे रजिस्टर होती है वो सब फॉलो करो। बाकी गवर्नमेंट का आपको सपोर्ट तो है ही, क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी ना, तो ये क्या है, ईजी फॉर्मेशन है। इंटरनल ऑटोनॉमी मतलब कि आप अंदर कुछ भी काम कर रहे हो, आपको कोई रोकेगा नहीं टोकेगा नहीं, क्योंकि यार गवर्नमेंट कंपनी है, गवर्नमेंट के लोग उसमें काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट की कंपनी है, तो ऐसा मान लिया जाता है यार ये तो कुछ गलत नहीं करेंगे, और करेंगे भी तो जो गवर्नमेंट है ना वो इसका अच्छे से ध्यान रखेगी। तो बस वही इंटरनल ऑटोनॉमी। उसके बाद दोस्तों ईजी टू अल्टर, देखिए यहाँ पे समझिए कोई गवर्नमेंट कंपनी है, उन्हें कुछ डिसीजन लेना है और वो चाहते हैं, उनसे कुछ गलती हो गई है ना, कुछ गलती हो गई, अब यार ये तो गवर्नमेंट है, पब्लिक जब कुछ गलत होता है तो गवर्नमेंट के पास जाती है, पर लेकिन बाई चांस किसी गवर्नमेंट की कंपनी में कुछ गलत हो गया तो वो लोग तो सही कर सकते हैं ना बिना किसी से पूछे, क्योंकि वो तो खुद ही गवर्नमेंट वाले लोग हैं, वो तो ठीक कर देंगे ना, बस वही, उनके उनको किसी और के पास जाने की जरूरत है क्या, नहीं। उसके बाद दोस्तों देखिए डिसिप्लिन, अब आपको भी पता है गवर्नमेंट कंपनी है, उनका एक नाम है, गवर्नमेंट का भी उसमें नाम आता है, है ना, कि यार गवर्नमेंट की कंपनी है और गवर्नमेंट अपना नाम खराब होते हैं तो नहीं देखेगी, है ना, तो वो लोग पूरी कोशिश करते हैं कि वो लोग जो भी डिसीजन ले, जो भी काम करे, एकदम ईमानदारी से करे, एकदम अच्छे से करे, बस वही। इसलिए कैसे डिसिप्लिन, एकदम मेहनत करके काम करते हैं कि कुछ गलत ना हो, गलत होगा तो उस गवर्नमेंट का नाम खराब होगा, इसके लिए। उसके बाद दोस्तों देखिए मैनेजमेंट, प्रोफेशनल मैनेजमेंट। अब आपको भी पता है गवर्नमेंट कंपनी है, वो ऐरे गहरे का तो लेंगे नहीं, एकदम टैलेंटेड लोगों को लेंगे जो एकदम हाई क्वालिफाइड लोग हो, और सो that वो एकदम अल्टीमेटली किसका बेनिफिट होगा, गवर्नमेंट कंपनी का। पब्लिक अकाउंटेबिलिटी, यानी कि दोस्तों देखिए अब गवर्नमेंट कंपनी है, यहाँ पे ना पब्लिक के ऊपर थोड़ा सा लोग ध्यान देते हैं, क्योंकि आपको पता है गवर्नमेंट कंपनी है, इनका पूरा मकसद प्रॉफिट कमाना नहीं होता, इनका थोड़ा सा मकसद ये भी होता है कि हाँ थोड़ा बहुत लोगों की भलाई भी हम साथ साथ करते जाए, है ना। तो बस वही है पब्लिक अकाउंटेबिलिटी, मतलब कि अब जो भी पैसे पब्लिक ने लगाए हैं गवर्नमेंट कंपनी में, तो ये चाहेंगे, मतलब आप तो चाहोगे ना आपकी कंपनी में क्या हो रहा है आपको पता चले, तो बस वही पब्लिक अकाउंटेबिलिटी, मतलब कि ना पब्लिक को एक ट्रस्ट रहता है। अगर समझिए कोई गवर्नमेंट कंपनी है तो उनको थोड़ा सा ट्रस्ट रहेगा ना, यार ये तो गवर्नमेंट की कंपनी है, ये हमारे साथ फ्रॉड नहीं करेगी, तो बस ये होता है पब्लिक अकाउंटेबिलिटी, पब्लिक आप पे भरोसा करती है, है ना दोस्तों। अब चलते हैं डीमेरिट्स, और इसके साथ ये टॉपिक खत्म हो जाएगा, सिर्फ चार पॉइंट है, दो मिनट लगेगा। आओ ऑटोनॉमी ओनली इन नेम, मतलब कि दोस्तों कह रहा है अगर तुम मतलब कि सब तुम गवर्नमेंट हो ना, तुम गवर्नमेंट कंपनी हो ना, तो तुम सिर्फ नाम की गवर्नमेंट कंपनी हो, क्योंकि अल्टीमेटली एंड डिसीजंस तो सिर्फ पॉलिटिशियंस का होता है, जो उस गवर्नमेंट का जो मतलब ओनर होता है, लाइक गवर्नमेंट में जो हेड होता है, है ना, जो मिनिस्ट्री हेड होता है, वो सब वो सब आके डिसीजंस लेते हैं। गवर्नमेंट कंपनी तो सिर्फ नाम की कंपनी है, ऐसा मतलब इसका एक डीमेरिट है, ये यहाँ पे कहना चाह रहा है। चलिए उसके बाद फियर ऑफ एक्सपोजर। अब आप ही देखो ना यार, ये क्या है, गवर्नमेंट कंपनी, इन्हें लोगों को सब बताना पड़ता है। अब सोचो गवर्नमेंट कंपनी है तो सही, लेकिन है तो कंपनी ही, अब बाकी इसकी जो कॉम्पिटेटिव कंपनीज होंगी उनके लिए तो फायदा ही है ना यार, वो अपना सब कुछ इनको बताना पड़ता है, इनके जो कॉम्पिटिटर्स है वो देखेंगे अच्छा इनने ऐसा डिसीजन लिया था क्या, चलिए अगली बार इनसे पहले हम कर लेंगे। देखा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, कुछ एक कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन इनको बतानी होती है कुछ कुछ, तो बस उसका फायदा लोग ले सकते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों लैक ऑफ एक्सपर्टाइज। बच्चा कह रहा है सर अभी तो आप कह रहे थे प्रोफेशनल मैनेजमेंट है और अभी आप कह रहे हो लैक ऑफ एक्सपर्टाइज है। देखो यार दोस्तों, इसमें जो प्रोफेशनल मैनेजमेंट होता है ना, ये लोग पता है क्या काम करते हैं, ऐसा अक्सर देखा गया है, ये लोग बहुत काम करते हैं, लेकिन ऐसा भी देखा गया है कि कुछ लोग ना ऐसा सोचते हैं अरे ये तो गवर्नमेंट की कंपनी है, अल्टीमेटली गवर्नमेंट से हमें छोटी बहुत सैलरी मिलती है। आपको भी पता है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की सैलरी थोड़ी सी कम होती है, है ना, देखा होगा अक्सर हमने देखा गया है, जितना प्राइवेट वाले कमाते हैं उससे कंपेयर कर रहा हूँ, मुझे गलत ऐसे वे में मत लेना, नहीं ठीक है, ऐसे गलत वे में नहीं लेना, लेकिन होती अच्छी होती है नो डाउट, लेकिन जो थोड़े बहुत जगह छोटी सी रूरल टाइप एरियाज में काम करते हैं उनकी गवर्नमेंट सैलरीज आपको भी पता है थोड़ी सी कम होती है। तो मतलब वैसे नज़र से नहीं कह रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ ध्यान दीजिएगा। तो कैसा ना दोस्तों, वो मतलब इतनी मेहनत कर रहे, जबकि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है वो लोग एक्चुअल में इतनी मेहनत करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट उनको उतनी सैलरीज देती ही नहीं है। तो फिर अब कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है किसके गवर्नमेंट कंपनी का, वो तो क्या सोचेगा, अरे छोड़ो ना यार क्या काम करूँ, मेरे को तो सैलरी देगी ना गवर्नमेंट, बस ये वाला चीज़ लैक ऑफ एक्सपर्टाइज। और फिर इसी के साथ ही साथ दोस्तों लैक ऑफ प्रोफेशनल व्यू, आपके दिमाग में एक माइंडसेट आ गया यार गवर्नमेंट तो मुझे सैलरी देने वाली है, गवर्नमेंट कंपनी है, मैं क्यों काम करूँ, अगर लॉस हो भी गया तो होने दो ना, गवर्नमेंट तो हमें सैलरी देने वाली है। बस ये वो वाला सिस्टम आपके दिमाग पे एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है अगर आप एक गवर्नमेंट कंपनी के एम्प्लॉय हो, ऐसा देखा गया है। तो ये इसका एक डीमेरिट है, यानी कि डिसएडवांटेज। तो दोस्त बस दोस्तों इसी के साथ देखो यार कितना 14 मिनट्स में हमने एक इतने सिंपलेस्ट टॉपिक को एकदम एंड किया, अच्छे से समझा ना, अच्छे से समझा, कोई दिक्कत आई तो कमेंट सेक्शन आपके लिए है। बाकी मेरा Instagram तो आपको पता ही है, सो that मैं वहाँ पे आपको वॉइस भेज के आपके डाउट्स क्लियर कर सकूँ। ये मेरा Instagram आईडी है दोस्तों, गोल्डी मुंद्रा अंडरस्कोर, ठीक है। आओ मिलते हैं वहाँ पे, बातचीत करते हैं, थोड़ा स्टोरी वोरी लगाओ, अच्छे प्यारे भरे मैसेज करो, सो that हम एकदम मोटिवेटेड होकर आपके लिए और मेहनत करें, है ना दोस्तों। अब अब कोई बच्चा है सर, उसको अगर चाहता है कि कोई उसका सजेस्टेड टॉपिक है उसके लिए, तो कमेंट सेक्शन उसके लिए आपके साथ बना हुआ है। तो बस दोस्तों ये था हमारे इस लेसन का लेक्चर नंबर थर्ड। अब एक आखिरी लेक्चर बचा है, वो भी छोटा सा है, हार्डली छोटा सा बनाऊंगा सिर्फ आपके लिए, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, शेयर करना है, जितना अब तक आपने पढ़ा उसको रिवाइज करना है, रीड करके आना है। और लास्ट लेक्चर तो एकदम सिंपल है, है ना। तो रेडी एकदम, इस लेसन को भी अलविदा करते हैं ना, फिर लेक्चर नंबर फोर में मिलता हूँ फिर मैं आप सभी से, और एसपी वाले बच्चे तो आपसे मैं एसपी में मिलूंगा ही। तो चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। तब तक के लिए पढ़ाई करो, मस्ती करो, हाँ लेकिन दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करना है, हमारे चैनल के बारे में बताना है, ठीक है। और जब आप पेपर में अच्छे मार्क्स स्कोर करोगे, आपको कोई पूछेगा यार कहाँ से पढ़ाई कर रहा था, तो क्या बोलना है आपको, jrtutorials के थ्रू, ठीक है। चलिए दोस्तों फिर आपको मेहनत करनी है, हम भी आपके साथ बने रहेंगे। तो इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं।